हेलो एवरीवन, कुछ बात है जो मैं आप लोगों से करना चाहती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप लोग मेरी बात सुनेंगे तो शायद आप कुछ लोगों का दर्द समझ पाएँ। देखो, कल हिंदी का रिज़ल्ट आया था, ठीक है, REET LEVEL-2 का। उस टाइम पे ये था कि रिज़ल्ट, मैं खुद साइंस सब्जेक्ट की हूँ REET LEVEL-2 से, और मेरा रिज़ल्ट लगभग बारह, तेरह या चौदह तारीख तक आएगा, मतलब पंद्रह के पहले पहले तो सारे रिज़ल्ट आ ही जाएँगे, ठीक है। फिर भी मैंने मेहनत करके मेरे सब्जेक्ट का पेपर दिया था ना, इसलिए जब कल पता पड़ा ना कि हाँ आज REET LEVEL-2 का हिंदी का रिजल्ट आ रहा है, सबसे पहला रिजल्ट, ठीक है, उस टाइम मतलब ऐसा था, मेरी खुद की आत्मा जानती है, मैं खुद कांपने लग गई थी। क्यों? मैं तो हिंदी की स्टूडेंट भी नहीं हूँ ना, फिर भी ऐसा इसलिए होता है। और ऐसा मुझे पता है मेरे साथ ही नहीं, ऐसा उन सबके साथ हुआ होगा जिनका REET LEVEL-2 का रिजल्ट अभी आने वाला है और जिनका कल हिंदी का रिजल्ट आया था। इसका सिर्फ और सिर्फ एक कारण है, और ये दर्द, ये जो डर है ना, ये जो भय है, वो वही इंसान महसूस कर सकता है जो प्रिपरेशन करके और पेपर देता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा तो विद्यार्थी की भी बात नहीं कर रही हूँ मैं, सबसे ज़्यादा वही विद्यार्थी महसूस कर सकता है जिसने रीट 2021 का पेपर दिया, उसका पेपर बहुत अच्छा हुआ, पूरी तैयारी करके दिया, फिर वो रद्द हुआ, उसके बाद वापस से उसने प्रिपरेशन की और ये वाला पेपर दिया। आप सोचो, जिस जिसका भी कल हिंदी में सिलेक्शन नहीं हुआ होगा, ऐसे बच्चे का जिसने रीट 2021 की प्रिपरेशन करी थी और अभी वो रद्द हो गया, फिर अभी वापस से प्रिपरेशन करी और अभी भी असफल हुआ, उस पर क्या बीत रही होगी। इसका मतलब पहली बात तो रीट में, REET LEVEL-2 में हिंदी में जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ ना, उनमें से आधे से ज़्यादा बच्चों की बात कर रही हूँ मैं, साठ सत्तर परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनकी कोई भी गलती नहीं है, वो बहुत ब्रिलियंट, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं और उनका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता था। उन्होंने तीन चार साल में इतनी मेहनत कर ली है कि वो कोई सा भी पेपर निकाल सकते थे, कोई सा भी, चाहे कितना ही हार्ड पेपर आता, पर उनके उनकी जो असफलता है ना, उनका जो सिलेक्शन नहीं हुआ, उसमें उनकी एक परसेंट भी गलती है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आपको लगेगा ऐसा क्यों, उसके बहुत सारे, एक नहीं बहुत सारे वैलिड रीज़न है जो मैं आप लोगों को बताती हूँ। आज क्या होएगा, कल का जो दिन होगा वो उनके जो दर्दनाक मौत, मौत होती है ना, मंजर वैसा निकला होगा उनके लिए, आज का भी वैसा ही निकलेगा और आने वाले बहुत सारे दिन उनके वैसे निकलेंगे। और इन सब का कारण क्या है, उनका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, उनके सात क्वेश्चन डिलीट किए गए हैं। आप सोचो, कोई पेपर है, वो नेगेटिव मार्किंग है उस पेपर में, ठीक है, और एक एक क्वेश्चन दो नंबर का है, उसमें आपके सात क्वेश्चन डिलीट किए जाते हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हो सात क्वेश्चन डिलीट कर किए जाना किसे कहते हैं। मैं साइंस सब्जेक्ट से हूँ, मेरे तीन क्वेश्चन डिलीट किए गए थे और वो मेरे तीनों सही थे। मुझे कितना दुख पहुंचा है मुझे याद है, मैं कितनी रातें रोई हूँ मुझे ही याद है, ठीक है। उसके बाद उन लोगों के दो क्वेश्चन ऐसे थे जिनके आंसर उनको खुद को भी नहीं पता, बोर्ड को पता है सिर्फ। तीन क्वेश्चन उनके ऐसे थे जो सही थे, उसके भी आंसर चेंज कर दिए होंगे। आप सोचो, एक पेपर है उसमें ग्यारह पेपर हो जाता है, उसके बाद ग्यारह क्वेश्चन जो है जो बाईस नंबर की वैल्यू रखते हैं, उसमें पूरी तरीके से हेर मतलब फेरबदल कर दिया जाता है। आप सोचो क्या मतलब क्या मायने रह जाते हैं उस पेपर के, कितना गंदा हमारा सिस्टम है। उसके बाद फिर होता क्या है, ठीक है, पहली बात तो ये जो दुख था ना वो ऐसा नहीं है था, ठीक है, चलो ये भी हुआ जो हुआ। हिंदी वाले जितने भी स्टूडेंट हैं, पहली बात तो वैसे ही हिंदी में बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट रहता है और सबसे कम सीटें भी हिंदी में रहती है। उसके बाद भी हिंदी की जितनी सी जो थोड़ी बहुत पोस्ट थी ना, वो भी पूरी की पूरी एक सर्विसमैन को दे दी गई। इतना अत्याचार, इतना अन्याय मुझे लगता नहीं है कि किसी के साथ हुआ होगा जितना पहली बात तो REET LEVEL-2 वालों के साथ हुआ है, और REET LEVEL-2 में भी स्पेशली हिंदी वालों के साथ। फिर सबसे बड़ी बात हो रही, आयोग की वजह से जो कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग है ना, उसकी वजह से इतनी बुरी हालत हुई है हिंदी वाले विद्यार्थियों की कि कल्पना भी नहीं की जा सकती। सबसे पहली बात तो जो सबसे पहली शुरुआत थी ना, वो शुरुआत हुई थी पेपर से। आप अगर एक आयोग हो के आप पेपर बनाते हो तो कम से कम इस स्तर का तो बनाओ कि बच्चे को लगे कि हाँ मैंने तैयारी करके दिया है तो मुझे ही आ रहा है। जो तैयारी बिल्कुल भी ना करता हो, सो के उठ के गया हो, उसको भी आ जाए। ऐसा मैं साइंस सब्जेक्ट की हूँ, मैं आपको उदाहरण देके समझाती हूँ। मैं साइंस सब्जेक्ट की स्टूडेंट हूँ। अगर मैं REET LEVEL-2 की साइंस की प्रिपरेशन करके पेपर दूंगी तो मुझे लगेगा कि हाँ मैंने सब कुछ पढ़ा है, लगभग सत्तर अस्सी परसेंट पेपर मुझे आ रहा है, ठीक है। आप वहाँ पे किसी हिंदी वाले को ले जाके बिठा दो, उनको आएगा समझ में? बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप फर्स्ट ग्रेड के किसी बंदे को ले जाके बिठा दो किसी एसएसटी जैसे सब्जेक्ट से, जिनका फर्स्ट पेपर में थोड़ी बहुत मैथ, थोड़ी बहुत बायो आती है, उनको आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा। वो पेपर दस बीस परसेंट आएगा। हिंदी का पेपर इस स्तर का था, ठीक है, हम पेपर में बैठते हैं तब अलग ही जो रहता है प्रेशर रहता है, पर हिंदी का पेपर इस स्तर का था कि बायो वाले बच्चे दे, आर्ट्स वाले दे, एसएसटी वाले दे, संस्कृत वाले दे, उर्दू वाले दे, सब नॉर्मल हो गया था। कोई अंतर ही नहीं था पेपर का, कोई लेवल ही नहीं था। कुछ कुछ क्वेश्चन हार्ड थे, पर जो अनुपात रहता है ना कि कितने सरल, कितने कठिन और कितना एवरेज होना चाहिए एक तीन एक का, वो दूर दूर तक भी फॉलो नहीं किया गया था। तो मतलब जो भी लोग असफल हुए हैं और मेरा वीडियो देख रहे हैं ना, उन लोगों से मैं यही कहना चाहूँगी, अपने आप को दोष बिल्कुल भी मत दो। और जो लोग उनकी असफलता का मजाक बना रहे हैं, अगर वो भी वीडियो देख रहे हैं तो मैं उन लोगों से कहूँगी प्लीज़ उन लोगों को परेशान बिल्कुल भी मत करो, उनके मार्क्स पूछ के, उनका रिजल्ट पूछ के, क्योंकि अभी उनसे ज़्यादा दुखती आत्मा किसी की भी नहीं है। और अगर कोई पहले से ही दुखी हो ना तो उनको और दुखी नहीं करना चाहिए। इतना बुरा तो किसी के भी साथ नहीं होता जितना बुरा पहली बात तो गवर्नमेंट स्टूडेंट के साथ कर रही है। हालांकि जो, जो अभी गवर्नमेंट है ना, वो किसानों के लिए बहुत अच्छी, बहुत सारी सुविधाएं दी है, बट स्टूडेंट के साथ इतना भद्दा मजाक कभी भी नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं। एक बेरोजगार की ज़िंदगी कितनी मतलब घटिया रहती है आप सोच सकते हो। और ऊपर से जो रीट की भर्ती है ना, चलो और तो सब ठीक है, रीट की भर्ती के टाइम जो मानसिक तनाव झेल रहे हैं ना पाँच साल से बच्चे, शर्म आनी चाहिए यार। आप एक पेपर सेटर, पेपर सेटरों की गलती का भुगतान बच्चों को करना पड़ रहा है। आप।